स्वागत करती हूँ आप सभी का हमारे बेहद ही खास कार्यक्रम में। खास इसलिए क्योंकि ये सूर्य ग्रहण काफी ज्यादा खास है। काफी सालों के बाद इस बार का जो सूर्य ग्रहण आया हुआ है वो बेहद ही खास चीजें लेकर आया है, क्योंकि अलग-अलग राशियों पर अलग-अलग प्रभाव देखा जा रहा है। पर इस सूर्य ग्रहण में आप क्या कुछ ऐसा करें, क्या उपाय करें, क्या ना करें, कैसे बचे और किन-किन नियमों का पालन करें, उस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में आचार्य कृष्णा शर्मा जी मौजूद है। आचार्य जी, बहुत जरूरी होता है कि सूर्य ग्रहण के दौरान हमें काफी नियमों का पालन करना जरूरी होता है, पर यदि दान की बात करें तो सूर्य ग्रहण में दान देना बेहद ही अहम माना गया है, तो इस दान को किस तरीके से हम समझें?
हम्म। दान के जो महत्व है, सबसे पहले हम ये बता दें हम दान दे ही क्यों रहे हैं। कुछ लोग मंदिर जाते हैं, हम भगवान को फूल क्यों चढ़ाएँ, क्यों प्रसाद चढ़ाएँ, तो उसी तरीके से जिस तरीके से आप गवर्नमेंट को टैक्स देते हैं, कमाते आप हैं, टैक्स देते हैं गवर्नमेंट को, तो उसी तरीके से जब हमें सबसे बड़ी गवर्नमेंट जो ऊपर बैठी हुई है, यानी कि भगवान बैठे हुए हैं, हम उसको टैक्स दे रहे हैं।
जी।
टैक्स मतलब कि उन्होंने हमें ये बुद्धि दी है, ये दिमाग दिया है, एक ही नाम के लोग एक साथ, यानी कि एक ही राशि के लोग जो है उसी दिन पैदा हुए हैं, जिसमें कोई एक मंदबुद्धि है, कोई डॉक्टर है, कोई जो है एकदम ही दिमाग ही नहीं है, बिल्कुल आप हैंडीकैप है, अलग-अलग तरीके के जो हैं सबको दिया है, मगर दिमाग जो दे रहा है वो ऊपर वाला है, वो गवर्नमेंट है। आपको दिमाग दिया, पैसा कैसे कमाना है, हम कैसे पढ़ना है, कैसे दिमाग हमारा तेज है, तो आपका नियम बनता है कि आप मंदिर जाते हैं तो कोई भी चीज जब भी दान चढ़ाते हैं, भगवान को चढ़ाते हैं या कहीं किसी को दान करते हैं, क्योंकि आपको ऊपर वाले ने दिया है तो अपने हाथ दोनों रखिए कि आप दान करने के लिए। अब सूर्य ग्रहण की आपने बात करी है, सूर्य ग्रहण के दौरान दान, वही बात हो गई कि सूर्य क्या है, एक तो जो है पिता है, सूर्य जो है ग्रहों का राजा है, और तो उनके लिए हम इसलिए दान पुण्य इसलिए कर रहे हैं।
जी।
इस समय सूर्य देव उस पीड़ा से गुजर रहे हैं, जिस तरीके जो राहु का जो प्रभाव पड़ा हुआ है, तो इस ग्रहण का जो प्रभाव पड़ा हुआ है, तो उस उनके लिए हम जो दान पुण्य कर रहे हैं तो उसका हमें अच्छा प्रभाव मिलता है।
जी।
और अमावस्या तिथि के दिन कर रहे हैं, हमारे पितृ पितरों को भी जो है मुक्ति मिलती है, उनके लिए भी बहुत ज्यादा पुण्य, उनका भी आशीर्वाद मिलता है, उनका भी जो है पुण्य है हमारे लिए बहुत ज्यादा उत्तम रहता है।
जी।
तो ये जरूर ध्यान रखना, यदि आप दान कर रहे हैं तो दान में आपने ये नहीं देखना है कि हम जो है कम दें, हमारा जितनी हमारे पास है कि हम दे सकते हैं, हमारे पास इतने सामर्थ्य है तो आप जरूर दीजिए। अब जैसे कि पौष का महीना है, पौष के महीने में जो ग्रहण पड़ा है इसका बहुत अच्छा शुभ प्रभाव आपके ऊपर पड़ सकता है, मगर क्या आपको दान करना है, कंबल दान कर सकते हैं।
आप जो है खाने पीने की चीज़ें हो सकती हैं वो दान करिए, जूते दान करिए, और साथ ही किसी के ज़रूरतमंद की जो कन्या है उसके घर में अगर ज़रूरत है किसी सामान की शादी विवाह में तो वो दीजिए। किसी की संतान यदि भूखी प्यासी है आप उसको अगर दे के आते हैं तो ये सारी चीज़ें। और जहाँ पे वृद्धा आश्रम है वहाँ ज़रूर जाइएगा, वहाँ पे जाके यदि आप जो है कुछ भी भोजन के लिए या फिर कोई किसी भी चीज़ के लिए आप वहाँ पे दान करके आते हैं, पैसे का ही दान कराइए, वो अपने हिसाब से खरीदते रहेंगे, या फिर खाने पीने की वस्तुओं को लेके वहाँ पे जाके दे के आइए, उनका आशीर्वाद प्राप्त करके आइए, तब भी आपके पितृ प्रसन्न होते हैं। और गु-, गुरु की हम बात करते हैं तो गुरु कहाँ ब्राह्मणों में देखा जाता है, तो ब्राह्मणों का आशीर्वाद है, ब्राह्मणों को बिल्कुल निरादर नहीं करना है। आप ये सोचें कि एक रुपए से किसी ब्राह्मण का अगर भला हो जाता है तो आप उतना ही पाएंगे। कहते हैं हम जितना देते हैं उतना ही वापस पाते हैं। पृथ्वी गोल है, सूर्य गोल है, चंद्रमा गोल है, ये घूम फिर के वो चीज हमारे पास वापस जरूर आती है जो हमने किया है। चाहे बेशक जिस तरीके से हम, आ, हवा को महसूस कर सकते हैं, धूप को महसूस कर सकते हैं, गर्मी को महसूस कर सकते हैं, उसी तरीके से हमारे आसपास जो पॉजिटिव एनर्जी है, जो ऊपर भगवान हमें जो चला रहा है वो हमारे आसपास है, हमने देखा नहीं है, मगर हमें अपने कर्म से मतलब रखना है। आप दान जरूर करिएगा। और जो कह सकते हैं जैसे गाय हो गई, कुत्ते हो गए, जो पक्षी हो गए, इनको भी हम अगर भोजन खिलाते हैं, जो बोल नहीं सकते, मांग नहीं सकते, तो भी आपके ग्रहों को और भी ज्यादा बल मिलता है। कुछ लोग ये सोचते हैं कि नहीं थोड़ा सा दिया बस छूटा, और कभी भी इस दौ-, ग्रहण के दौरान कोशिश ये करिएगा झूठा नहीं देना। जो लोग नॉन वेज खाते हैं वो आज के दिन तो बिल्कुल ना खाएं। कल भी अगर जैसे सूतक की आपने ये बा-, एक बात आप कह रही थी, सूतक कल से ही लग गया था।
जी। जी।
सूतक क्यों लगता है? सूतक इसलिए लगता है कि उस दौरान जो है वो अशुद्धि हो जाती है। हम उस मंदिर के पट को बंद कर देते हैं। हम अपने, अ, जो कुछ लोग होते हैं जैसे कि, अ, हम, हम लोग जैसे ब्राह्मण हैं कि भाई कुछ खाना पीना नहीं है क्योंकि सूतक लग चुका है, तो इस चीज़ों को हम परहेज में मानते हैं। और जब ग्रहण चलता है तो उस दौरान तो बिल्कुल ही कुछ खाते पीते नहीं है। तो ये सारी चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखा जाता है, अशुद्धि की वजह से रखा जाता है। तो ये इनका अगर हम ध्यान रख लेते हैं तो डेफिनेटली हमारे लिए बहुत अच्छा रहता है। हमारे हाथ में है कि हम अपने ग्रहों को कैसे प्रबल बनाएं। बहुत सारे लोग हैं नहीं, नहीं मानते हैं, अभी आप नहीं मानते कोई बात नहीं, बहुत ज़्यादा जैसे ये सा-, कुछ साइंटिस्ट है नहीं ये बहुत अच्छा है ग्रहण का, हम भी कहते हैं बहुत अच्छा है, आप देखिए उसका आनंद लीजिए सूर्य ग्रहण का, मगर उसका जो है प्रभाव होता जरूर है, थोड़ा समय जरूर लगता है, सवा महीने के बाद इसका असर आपके घर में आपको दिखाई होना चालू हो जाता है।
नहीं मानते।
और यहाँ पर पितृ, पितरों का आशीर्वाद का मतलब क्या हुआ, यही पितृ हैं जो हमारे घर परिवार में जन्म लेते हैं बच्चे, तो आप कहते हैं ये देखिए दादा से इसकी शकल मिलती है। उस बच्चे ने दादा को नहीं देखा, उसकी माँ ने दादा को नहीं देखा, मगर वो घर परिवार में वही पितृ हैं जो प्रसन्न होकर आपके घर में जन्म लेते रहते हैं।
जी।
तो ये सारी चीजें। और आज के एक खास उपाय और, मटके में अगर जल या गेहूँ भरकर किसी मंदिर में जाकर रख के आते हैं तो भी बहुत ज्यादा उत्तम रहता है। क्योंकि देखिए कुछ चीजें ऐसी होती हैं, मटके का हमने इसलिए बात की है कि हमारे जब गर्भवती महिलाएं होती हैं तो आप उनका पेट देखते हैं तो एकदम मटके के जैसा होता है।
बिल्कुल।
और जब, क्योंकि कुदरत का नियम है, आपको जितने यानी कि आपको उसमें दिया है कि जितने हम किलो का या कह लीजिए जितने वजन का दिया है उतने ही वजन का वापस ले लेता है। और मरने के बाद जब अस्थियां उसी मटके में जाती हैं तो उतनी ही वापस आ जाती हैं। तो ये कुदरत का नियम है। तो कोशिश ये करिएगा कि आ, दान करिए, दान वो भी जैसे मैंने बताया मटके में अनाज सतनजा रख दीजिए, सतनजे का भी दान कर सकते हैं, पानी का भी दान कर सकते हैं, जैसा चाहें आप दान करिए, मगर जो भी करना है अच्छे दिल से करिएगा, कंजूसी मत करिएगा कि हम वही कंजूसी करें, क्या करना है, सूर्य ग्रहण है कौन देखने बैठा, तो ये चीजें ना करें।
जी। जी। जी, बिल्कुल। जी, और बहुत सारे लोग ऐसे भी मानते हैं, क्योंकि कहा जाता है आचार्य जी कि नहाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और वैसे भी ठंड का मौसम है, लोग कहते हैं कि नहीं ठंड है नहीं नहाए, तो क्या वजह है इन चीज़ों को इग्नोर नहीं करना चाहिए।
हाँ। ये बहुत बहुत बढ़िया बात है। हाँ। हाँ।
और आचार्य जी ने ये भी बताया कि कभी ना कभी किसी ना किसी रूप में इस सूर्य ग्रहण का जो प्रभाव है वो हमारे जीवन में पड़ता है। पर इन लोगों को क्या आप मैसेज देना चाहेंगे जो अवॉइड करते हैं?
पूजा, बहुत अच्छी बात आपने बोली है, क्योंकि ठंड जैसे आज का दिन तो बहुत ज्यादा ठंड से है, बहुत दो तीन दिन से और ज्यादा पड़ रही है। अब ऐसे में कोई नहाना नहीं चाहता, मगर नहा चुका है फिर दोबारा नहाना होता है।
जी कृष्णा जी आपको रोकना चाहूंगी क्योंकि सूर्य ग्रहण लग चुका है और अलग-अलग जगह से हमें तस्वीर, तस्वीरें आ रही है।
हम्म। ओ
तो दर्शकों, जो आप अपने टेलीविजन स्क्रीन पर तस्वीर देख रहे हैं सूर्य ग्रहण की, वो अहमदाबाद की तस्वीरें हैं। तो आप भी इसका आनंद लीजिए, क्योंकि कहा जाता है कि सूर्य ग्रहण को आप ऐसे डायरेक्टली नहीं देख सकते, नहीं देख सकते, अलग-अलग प्रकार की ग्लासेस और अलग-अलग चीजों से ही आप सूर्य ग्रहण को देख सकते हैं।
नहीं, नहीं देख सकते, आंखों के लिए।
पर आज हम आपको टेलीविजन स्क्रीन पर लाइव तस्वीरें अहमदाबाद की दिखा रहे हैं कि सूर्य ग्रहण के दौरान किस प्रकार का जो नजारा है वो निखर कर सामने आ रहा है। एक अलग ही आनंद मिलता है जब सूर्य ग्रहण लगता है या चंद्र ग्रहण, किसी भी प्रकार का ग्रहण लगता है, लोग इसको एक पॉजिटिविटी के साथ एंजॉय भी करते हैं, क्योंकि देखना भी चाहिए।
हम्म। हाँ बिल्कुल देखना भी चाहिए, मगर उसका सावधानी बरत के देखिए आप जब।
बिल्कुल सावधानी बरतनी चाहिए। और क्या कुछ सावधानी आपको ग्रहण के दौरान बरतनी है वो आपको इस कार्यक्रम के दौरान बता रही हैं आचार्य कृष्णा शर्मा जी। आचार्य जी, एक अच्छी बात हम कर रहे थे कि जो लोग अवॉइड करते हैं, ठंड है नहीं नहाएंगे, चलो भूख लगी है खाना खा ले, तो इन लोगों को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
जी। जी। हम्म। हम्म। जैसे ठंड है, अब नहीं नहाना चाह रहे हैं तो गंगा जल सबसे ज्यादा उत्तम है। अब गंगा जल भी नहीं मिल रहा तो आप जो है सादा जल होता है, बिसलेरी की पानी हो गया, आप उसी में जो है आप सभी जो है नदियों का आह्वान करिए, माँ गंगे का आह्वान करिए, आप उसको अपने ऊपर छिड़क सकते हैं, हाथ आचमन कर सकते हैं, इतना तो कर ही सकते हैं।
जी।
जो लोग नहीं, जो बीमार हैं उनके लिए भी है कि आप जो है गंगा जल छिड़क दीजिए और थोड़ा हाथ वाथ का जो है आप कोशिश करिए कि हाथ और मुंह पैर वगैरह जरूर धुलवाएं, तो ये जरूर करिएगा।
बिल्कुल, बिल्कुल।
और रहा खाने पीने का, खाने अगर खा रहे हैं पी रहे हैं ग्रहण के दौरान तो मैंने आपको बता ही दिया, जो ज़्यादा बुजुर्ग हैं, ज़्यादा ही बच्चे हैं जो दूध पीते हैं, तो थोड़ा तुलसी डाल के बस खिलाना बहुत ज़्यादा उत्तम रहेगा।
जी।
तो तुलसी का एक वो भी आता है, अर्क आता है, वो भी आप डाल दीजिए तो भी उत्तम हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें कर सकते हैं, नहाने से भी बच सकते हैं। जो लोग कहते हैं हम सुबह नहा के आए फिर से दोबारा नहाना पड़ेगा, तो कोशिश ये कर लीजिए गंगा जल छिड़क लीजिए, मुंह धो लीजिए, हाथ वाथ धो लीजिए, गंगा मैया आपके ऊपर प्रसन्न हो जाएंगी।
जी।
फिर क्या, फिर गंगा मैया जब प्रसन्न है तो आपका कोई ग्रह क्या बिगाड़ लेगा।
जी। जी बिल्कुल, क्योंकि शुद्ध होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और इसीलिए कहा यह भी जाता है कि आप मांसाहार का सेवन ना करें, मदिरा का सेवन ना करें, आप कटिंग ना करें, कैंची ना चलाएं या कुछ ऐसी चीज़ें ना करें जिसका हमारे जीवन में जो प्रभाव है वो नेगेटिव पड़ता है।
बहुत ज्यादा हाँ, नहीं ना।
इसीलिए कहा जाता है कि जब सूर्य ग्रहण लगता है उसके पहले जो सूतक होता है उसके पहले भी आप ये छोटी छोटी जो चीज़ें उपाय आपको बता रहे हैं वो कर ले। और सूतक या चंद्र सूर्य ग्रहण खत्म होने के बाद आपको क्या कुछ करना है वो भी आचार्य जी से जान लेते हैं।
एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगी, आपने बोला ना कि नॉनवेज मांसाहार चीजें नहीं खानी चाहिए, उसका कारण है, उसका कारण ये है क्योंकि एक तो जो है हमारा घर अशुद्ध, ऊपर से जो है हमारे पूजा स्थान भी बंद है, आप वो ऐसे में नॉन वेज खा रहे हैं, कुछ असुरी जो शक्तियां होती है, जो निगेटिविटी आपके घर में जो निगेटिव नकारात्मक शक्तियां होती हैं वो आपके घर में प्रभाव और भी ज्यादा डालती हैं।
जी। नहीं, बिल्कुल। जी।
उस दौरान सारी चीजें जिसे कहते हैं हमारी क-, जैसे कि हमारे इंसानों का अलग है, भूत लोग अलग है, अलग-अलग जो चीजें हैं वो अपना प्रभाव डालती हैं, तो वो जो है उस व्यक्ति के ऊपर असर डालती है।
जी।
वो आप देखिएगा उसका नेचर में बड़ा एकदम असर दिखाई देता है, अलग ही व्यवहार होता है, उसका स्वास्थ्य खराब होता है। हम लोग देखते हैं कि क्या ऐसे क्या है, आत्माओं को हम ये कहते हैं कि वो ना कि आपके रक्त रक्तों के ऊपर असर पड़ डालती हैं, आपके रक्त के ऊपर असर डालती हैं।
जी।
तो ये होता है कि असुरी शक्तियां जो है उन्हीं के ऊपर ज्यादातर असर डाल देती है जो नॉन वेज वगैरह खा रहे हैं, अपने घर में रखा हुआ है, और उस दौरान तो बहुत ज्यादा खराब रहता है, गुरुवार का दिन है तो क्यों खाना, एक दिन आप अपने पितरों के नाम का अगर दान छोड़ देते हैं तो उसमें क्या जाता है आपके लिए।
और वैसे भी आज गुरुवार का दिन है। जी, बिल्कुल। जी बिल्कुल, क्योंकि यही छोटी-छोटी जो चीजें आप करते हैं उसका प्रभाव हमारे जीवन में पॉजिटिविटी की तरफ पड़ता है, क्योंकि ये उपाय जो है वो करना बहुत ज्यादा जरूरी है और क्या-क्या उपाय करना है वही हम आपको कार्यक्रम के दौरान बता रहे हैं। पर आपसे मैं चर्चा कर रही थी कि सूतक खत्म होने के बाद, सूर्य ग्रहण खत्म होने के बाद क्या कुछ किया जाए वो भी बता दीजिए।
बिल्कुल, सूर्य ग्रहण खत्म होने के बाद सबसे पहले हम अपने घर में साफ सफाई करते हैं, धुलाई अगर धो सकते हैं तो बहुत ही उत्तम, नहीं तो जो है जैसे झाड़ू पोछा करने के बाद गंगा जल पूरे घर में आपको छिड़कना है।
जी।
आप गंगा जल छिड़-, छिड़कने के साथ साथ आप क्या कर सक-, करेंगे कि आपके घर में यदि पूजा गृह बना हुआ है तो वहाँ पे सब भगवानों को आप पूरा स्नान कराना है, गंगा जल से स्नान कराना है, उस पूजा घर को साफ सुथरा करके फिर से जो है वहाँ पे स्थापित करना है। तो ये चीजें आपके घर में पवित्रता लाती है। और कोशिश ये करिएगा घर परिवार के सभी लोग अपने हाथों में आज के दिन गंगा जल जरूर रख के अपने ऊपर छिड़कें, क्योंकि हाथ के इन हाथों में सारे ग्रहों का निवास होता है। यदि हम इनको भी अगर पवित्र करना चाहते हैं तो जरूर अपने हाथों पे गंगा जल लेके अपने हाथों को में मलिएगा और अपने ऊपर भी छिड़किएगा, अपने चेहरे पे छिड़किएगा। मस्तिष्क की जो रेखाएं इनको भी शुद्धता प्रदान होती है। तो ये चीजें बहुत ज्यादा जरूरी है कि सूतक लगने के बाद, ग्रहण पड़ने के बाद शुद्धता का बहुत ज्यादा ध्यान रखा जाता है।
जी बिल्कुल, शुद्धता का बहुत ज़्यादा ध्यान रखा जाता है। तभी ये भी कहा जाता है कि सूर्य ग्रहण जब खत्म हो जाता है तो अच्छे से नहा धो के घर की सफाई करें और खास करके मंदिर की सफाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है।
हम्म।
तो मंदिर की सफाई क्यों ज़रूरी होती है? और, और ऐसा भी देखा जा रहा है कि सूर्य ग्रहण लग चुका है, बहुत सारे मंदिर के कपाट बंद हो चुके हैं, सुबह की जहां आरती होनी थी आठ बजे वो ना होके ग्यारह बजे के बाद हो रही है, सूर्य ग्रहण खत्म होने के बाद हो रही है, तो इनको हम किस तरीके से समझें?
ये जो आपने बताया कि मंदिर के जो कपाट है ना वो कल से ही बंद हो गए।
जी। जी।
तो कल भी रात में जैसे कि शयन आरती होती है वो भी नहीं हुई, सुबह की आरती होती है वो भी नहीं हुई, अग्नि हमने जलाई नहीं, हमने भगवान को यानी कि उस समय कहते हैं कि सभी देवी देवताओं का जो है इस हम जो शांत यानी कि पीड़ा से गुजर रहे होते हैं तो हम उसको बंद रखते हैं, हम सिर्फ मानसिक जाप करिए।
बंद रखते हैं।
अच्छा, मानसिक जाप आप करते हैं ना तो उसका ज्यादा प्रबल असर पड़ता है।
जी।
जो लोग जोर से बोलते हैं उसका इतना नहीं होता जितना मानसिक जाप का होता है। तो आप जो है उस दौरान बिल्कुल पूजा आराधना नहीं करनी है। आपने कहा कि क्यों धोना जरूरी है, क्यों साफ सुथरा करना जरूरी है, क्योंकि जो सूर्य की किरणों की जो ऊर्जाएं आती हैं ग्रहण के समय, उसका असर पूरे घर पे पड़ता है। चाहे बेशक सूर्य की रोशनी आपके घर में ना जाए, मगर फिर भी जो है उसका असर पड़ता ही पड़ता है। तो इसीलिए शुद्धिकरण के लिए आपको ये चीजें जरूर करनी चाहिए। तो इसका विशेष अगर ध्यान रखें तो आपका घर में शुद्धता भी बनती है, वरना उसका असर आपको धीरे धीरे, क्यों? क्योंकि अगर हम पूजा घर को साफ सुथरा नहीं करते तो क्या होता है, जब भी हम पूजा आराधना करते हैं तो उसमें जो है हमारी क्या है, पूजा में कुछ ना कुछ कमी रह जाती है।
जी।
तो ध्यान जरूर रखिएगा कि पूजा स्थल को साफ कर रहे हैं तो गंगा जल जरूर छिड़किए, सफाई करिए, भगवान का स्नान कराइए और फिर दीप जलाइए, भोजन जो भी आपने बनाया है शुद्ध भोजन बना के भोग लगाइएगा। और जो खाने पीने की चीज़ें हैं जैसे कि जिसमें प्याज लहसुन पड़ा है उसको तो आज ना ही इस्तेमाल करें। वैसे कुछ लोग होते हैं क्या कहते हैं कि हम जो खाने पीने की चीज़ें सब खराब हो गई। मैं ये एक चीज़ और बताना चाहूँगी, आज के समय में जो महंगाई है, आप जो मार्केट से भी खरीद रहे हैं या मार्केट में भी जो सामान है, क्या वो सूर्य ग्रहण के समय उसको शुद्ध रखते हैं?
बिल्कुल।
नहीं, मगर उस दौरान जब आप खरीद के लाते हैं तो गंगा जल का छिट्टा मार के आप उसका इस्तेमाल करिए, आपके लिए बेहतर रहेगा।
नहीं। जी, और कई बार ये भी देखा जाता है कि हम जब सावधानियां नहीं बरतते तो हमारे जीवन में उसका नेगेटिव प्रभाव पड़ता है। तभी इस कार्यक्रम के दौरान हम आपको बार-बार बता रहे हैं कि जो भी आपको उपाय आचार्य जी के द्वारा बताया जा रहा है उन उपायों को आप ध्यानपूर्वक सुनिए, क्योंकि ये छोटे-छोटे ही उपाय आपके जीवन को बदल सकते हैं। उपायों की तो हमने बात कर ली, पर हमारे जीवन में मंत्रोच्चारण का भी बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ता है। तो आचार्य जी, ये आपसे जानना चाहेंगे कि सूर्य ग्रहण के दौरान किन-किन मंत्रों का आप हम जाप कर सकते हैं और किन-किन मंत्रों का हम यदि जाप नहीं भी कर पाए तो पूजा पाठ में हमको कोई ऐसी चीजें कर ले जिससे हमारा, हमारे जीवन में जो सूर्य ग्रहण का प्रभाव है वो कम हो जाए।
एक तो जो है बीज मंत्र जिसे कहते हैं, ओम घृणि सूर्याय नमः, ओम सूर्याय नमः, इसके साथ ओम आदित्याय नमः, ओम भास्कराय नमः। सूर्य के बहुत नाम हैं, आप बीज मंत्रों का बस जाप करना है।
जी।
और जब सूर्य का हम जाप कर रहे हैं तो सूर्य जो है हमारे आत्मा का कारक है, सूर्य हमारे अंदर जो है एक प्रबल शक्तियां देता है, इसके साथ ही जो है हमें मान सम्मान प्रतिष्ठा ये सारी चीजें दिलाता है, हमारे वंश को भी वृद्धि देता है, हमारे संतान के ऊपर अपनी कृपा बनाता है। सूर्य पंचम भाव का स्वामी है, जिसकी दृष्टि जो हमारे संतान के ऊपर भी रहती है, हमारे ऊपर भी रहती है, हमारे जीवन में तरक्की पदोन्नति के ऊपर रहती है। तो यही है कि आप उस दौरान जिस मंत्र का जाप कर रहे हैं, अच्छा मंत्र का जाप या तो, या तो अपनी उंगलियों पे कर पे करते हैं या फिर आप जो है माला पे करते हैं।
जी।
जब माला पे करते हैं तो आप कोशिश करिए उसको छुपा के आप माला पे करिएगा तो भी अच्छा रहता है। और जब अगर इनका भी आपको नहीं करना है तो कोई भी मंत्र जो आपके गुरु ने मंत्र दिया हो आप उसका भी जाप कर सकते हैं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का मंत्र, यानी कि गुरुवार के दिन भगवान वासुदेव का नाम ले रहे हैं तो और भी ज्यादा उत्तम हो जाता है। गुरु अस्त है तो गुरु को और भी ज्यादा प्रबल बनाना है, गुरु के नाम का ओम गुरुवाय नमः इसका भी कर सकते हैं। ओम ग्राम ग्रीम ग्रीम गुरुवाय नमः इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं, बीज मंत्र का जितना जाप कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें क्या है कि आपके ग्रहों को प्रबल बनाती है। और अब ये चीज, एक चीज हम बताना आपको बता गए, जैसे आप ग्रहण पड़ रहा है, कुछ लोगों ने जैसे अब प्रारंभ हो गया अभी, जैसे कि जैसे हमें चरम सीमा पे जाएगा उस दौरान तक आप जो सामान आपने जो निकाला है दान का आप रख लीजिए।
जी। बिल्कुल।
गर्भवती स्त्री है वो भी दान का सामान सामने रख लें तो उसका असर जो है पूरा ग्रहण का जो भी है वो उस दान के सामान पे पड़ता है।
जी।
तो कोशिश करिएगा आप ग्रहण के दौरान ही आप दान का सामान निकाल लीजिए। फिर जब खत्म हो जाए तो उसके बाद पूरे परिवार का हाथ लगाने के बाद जो भी जरूरतमंद मांगने आता है आप उसको दे दीजिए। तो ये चीजें आप कर लीजिए, फिर देखिए कि सूर्य ग्रहण आपके लिए बहुत अच्छा प्रभाव लेके आएगा।
जी। जी बिल्कुल, और हम भी यही चाहते हैं कि इस बार का सूर्य ग्रहण आपके जीवन में अच्छा प्रभाव लेके आए, पर अच्छा कैसे होगा वो आपको बनाना होगा, क्योंकि उपाय करने होंगे और क्या कुछ उपाय करने हैं वो हम आपको इस कार्यक्रम के दौरान बता रहे हैं। क्या उपाय आप करें, क्या ना करें, किन किन चीजों से बचे, ये जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। खास करके गर्भवती जो महिलाएं हैं वो इस बार सूर्य ग्रहण में खास ध्यान रखें। गर्भवती महिलाओं को क्या कुछ करना है वो भी आचार्य जी ने बताया। पर बहुत सारे घरों में छोटे-छोटे बच्चे होते हैं आचार्य जी जो इन सब चीजों को फॉलो नहीं कर पाते, जैसे कि भूख लगी है, खाना खाना है, नहाना नहीं है या बाहर जाना है। और आजकल की लाइफ भी तो बहुत ज़्यादा बिजी हो गई है, लोग स्कूल जाते हैं, ऑफिस जाते हैं, सुबह सुबह ही जॉब पे जाना है, तो उन लोगों को क्या कुछ आप कहना चाहेंगी जो कुछ ऐसा छोटा सा उपाय कर ले जिससे इस बार का जो उनका सूर्य ग्रहण है उनके जीवन में कम प्रभाव दे?
हम्म। देखिए, 9 साल तक के जो उम्र के बच्चे होते हैं उनका भाग्य उनकी माँ से जुड़ा होता है।
जी।
तो बच्चे स्कूल जाते हैं, अगर कुछ खा रहे हैं तो मैंने बताया ना तुलसी जरूर डाल दीजिएगा, प्याज लहसुन हम बिल्कुल आज मत खाइए तो अच्छा रहेगा।
जी।
तो तुलसी डाल के आप बच्चों को खिला सकते हैं। इसके साथ ही जो है जो छोटा बच्चा है उसके लिए आप दूध पिला रहे हैं, मगर माँ के ऊपर ही है कि माँ अपने बच्चों के लिए अगर जब जिनके पास माता पिता हैं, आप यकीन मानिए कि उनके ग्रहों का असर मैं कहूँगी नाम मात्र के लिए ही पड़ता है, मगर जो है पड़ता तो है मगर नाम मात्र के लिए पड़ता है, क्योंकि सारा असर तो उनके माता पिता से, क्योंकि माँ का हमने सबसे ज्यादा ऊपर प्रभाव इसलिए रखा है क्योंकि माँ के शरीर से जुड़ के ही हम इस धरती पे आए हैं। तो माँ यदि अपने संतान की तरफ से इस जो भी उपाय है, मंत्र है, उसके नाम से कर लेती हैं तो आपके लिए अच्छा है। जब भी आप कोई भी दान पुण्य करते हैं, अपना नाम, अपने गोत्र, अपने जिस संतान के लिए कर रहे हैं वो सारी चीजें आप जरूर लीजिएगा, संकल्प लीजिएगा। फिर उसके बाद संकल्प लेने के बाद 3 बार आचमन करने के बाद जो भी आप दक्षिणा जरूर रखिएगा। पहले एक चीज और बता दें, अभी तक हमने बोला आप अनाज वगैरह रख रहे हैं, मगर दक्षिणा जरूर रखिएगा। दक्षिणा रख के फिर उसके बाद जो है आप किसी को दान करते हैं तो इसका असर आपके संतान पर अच्छा प्रभाव इसलिए डालता है क्योंकि माँ ने वो दान किया है और माँ का दान बहुत जल्दी लगता है।
जी बिल्कुल, तो हम भी यही कामना करते हैं कि इस बार का सूर्य ग्रहण आपके जीवन में खुशियां लेके आए। कुछ भी आप ऐसा ना करें जिससे आपके जीवन में कोई भी नेगेटिव प्रभाव पड़े। क्या करें क्या ना करें वो आपको इस कार्यक्रम के दौरान हम लगातार बता रहे हैं। पर जाते जाते आचार्य जी हम ये भी चाहते हैं कि आप बता दें एक अच्छी सी चीज जिनसे उनकी सूर्य ग्रहण की समाप्ति हो जाए। लोग बहुत डरे रहते हैं, तो क्यों वो ना डरे? क्योंकि लोगों को लगता है कि सूर्य ग्रहण का नेगेटिव प्रभाव पड़ जाएगा, लोगों के अंदर नेगेटिविटी बहुत ज्यादा आ गई है, तो उससे हमें कैसे बाहर निकला जाए?
देखिए, अगर बहुत ज्यादा निगेटिविटी आ गई तो आपको ये बता दें, सूर्य का जो ऑरा रहता है वो सुबह प्रातःकालीन 7:30 बजे तक रहता है। तो इस दौरान अगर हमसे कोई गलतियां हो जाती है, कुछ है, तो आप सूर्यदेव को जल चढ़ाकर, सूर्यदेव को जल चढ़ाने के साथ जैसे गुड़हल का फूल और अक्षत और रोली डाल कर आप चढ़ा सकते हैं मंत्रों के साथ में।
जी।
और गाय को आपने हो सके तो हर रविवार को गुड़ और गेहूं ये दोनों खिलाइए, रोटी के ऊपर या तो गुड़ रख के खिलाइए। आपको जो है सूर्य से संबंधित जो पीड़ा है, जो ग्रहण से संबंधित जो पीड़ा है, अगर आपने कोई उपाय इस दौरान नहीं करा तो वो पीड़ा आपकी कम हो जाएगी, दूर भी हो सकती है। और साथ ही एक चीज और मैं बता दूं, खास चीज ये, लाल वस्त्र का भी दान कर सकते हैं, पीले वस्त्र का भी दान कर सकते हैं, मगर इस सूर्य ग्रहण में काले वस्त्रों से जरूर बच के रहिएगा, क्योंकि काले वस्त्र आज के सूर्य ग्रहण के लिए बिल्कुल उत्तम नहीं है। यदि आपका कोई किसी के ड्रेस कोड है, वो काला पहना हुआ है, तो कोशिश ये करिएगा कि मस्तक पे अगर आप केसर का तिलक लगा सकते हैं, जबान पे लगा लीजिए, नाभि पे लगा लीजिए, तो आपके लिए जो है ये सूर्य ग्रहण का जो काले रंग का जो आपने वस्त्र पहना है उसका प्रभाव आपके ऊपर निगेटिविटी डाल रहा है, वो उससे आपको निजात मिल सकती है।
जी बिल्कुल, तो सुना आपने कि क्या कुछ करना है आपको, क्या कुछ नहीं करना है, पर पूजा पाठ का भी अपना विशेष महत्व माना गया है सूर्य ग्रहण के दौरान।
हम्म।
तो आचार्य जी ये भी जान लेते हैं आपसे कि जब सूर्य ग्रहण का समापन हो जाता है तो पूजा पाठ में कुछ हमें बदलाव करने की जरूरत होती है क्या?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है कि हम कोई पूजा पाठ में बदलाव करें। कुछ लोग जो है घर में हवन करते हैं, कुछ यज्ञ वगैरह करते हैं, क्योंकि अपने पितरों के नाम का जो हम अगर भोजन वगैरह भी आज कराना चाहते हैं तो करा दीजिए, क्योंकि कल जिन्होंने कराया था वो ग्यारह बज के सत्रह मिनट से अमावस्या लग गई थी पच्चीस तारीख को, तो उसका प्रभाव जो है आप पाँच बजे तक का था, तो आप भोजन उस दौरान अगर करा दिया तो कोई बात नहीं, मगर आज भी कराना बहुत ज़्यादा उत्तम रहता है।
जी। जी।
ये करा दीजिए तो आपकी पूजा में जो भी कमी रह गई है वो भी दूर हो जाती है। मगर आज अगर आप भोजन ब्राह्मण को करा रहे हैं तो वस्त्र अगर देते हैं तो बहुत ज़्यादा उत्तम, गर्म वस्त्र दीजिएगा, दक्षिणा दीजिएगा, भोजन में अगर पीले लड्डू वगैरह कुछ भी आप जो है जरूर मीठा जरूर रखिएगा भोजन के साथ में।
जी, तो क्या ध्यान करना है आपको वो भी हमने आपको बता दिया। पर जब सूर्य ग्रहण की समाप्ति हो जाएगी, अभी लगातार सूर्य ग्रहण जो है वो चल रहा है, पर जब सूर्य ग्रहण की समाप्ति हो जाएगी तो आपको क्या कुछ करना है वो भी जान लेते हैं।
बिल्कुल, जैसे कि ग्रहण की समाप्ति हो जाएगी तो मैंने बताया था कि आप जो आपने जो दान का सामान निकाला है वो दान का सामान अपने सारे परिवार के जो सदस्य हैं उनसे हाथ लगवाइएगा। लगवाने के बाद अपने ऊपर से आप तीन बार उल्टा एंटी क्लॉकवाइज उतारना है। उतारने के बाद जो है उसको घर के बाहर रख के फिर सफाई वफाई करके अगर कोई मांगने आता है तो आप उसको दे दीजिए, नहीं तो मंदिर में जाकर आप किसी भी मंदिर में जाके किसी ब्राह्मण को दे आते हैं, पंडित को दे आते हैं, या फिर मंदिर में शिव जी के पास रख के आ जाते हैं, तो इन सारी चीज़ों से आपको मुक्ति मिल सकती है। और आपके घर में पूजा आराधना, फिर उसके बाद आप आरती वगैरह जो भी करना चाहते हैं वो आप करिए। गुरुवार का दिन है, बहुत अच्छा रहेगा। इससे जो है आपके घर में आपके पितृ भी प्रसन्न होंगे और आपके ग्रह भी प्रसन्न रहेंगे।
जी, और कई बार लेकिन आचार्य जी ये भी देखा जाता है कि कुछ लोग पूजा नहीं कर पाते, मंदिर नहीं जा पाते, दान भी नहीं कर पाते, पर उनका भी तो, उनके भी तो जीवन में सूर्य ग्रहण का प्रभाव पड़ता होगा, तो उन्हें इन सब चीजों से बचने के लिए क्या करना चाहिए?
हम्म हम्म। यदि आप कुछ निकाल नहीं सकते हैं तो पैसा एक ऐसी चीज होती है, आप उतने यानी एक सौ एक निकाल दीजिए, जितना भी है आपकी जितना सामर्थ्य है उतना पैसा आप निकाल के रख दीजिए कि ये मैंने दान के लिए रखा है, और जाके किसी भी दान पात्र में जाके मंदिर में डाल आइए, या किसी को जरूरत हो उसको आप दे दीजिए।
जी।
ये नहीं कि हमारे घर परिवार के किसी व्यक्ति को जरूरत है, दोस्तों को जरूरत है उसको दे दिया, ऐसा ना करिएगा, उनको ही दीजिएगा जिनको जरूरत है। तो ये चीज कर लीजिए, क्योंकि ये देखते हैं कि जो जरूरतमंद है उसको, उसको हम दान भी दे रहे हैं, ग्रहण का भी दे रहे हैं, तो उसके ऊपर असर क्यों नहीं पड़ रहा? उसके ऊपर असर इसलिए पड़ रहा है क्योंकि भगवान ने उसको जो है कहीं ना कहीं उसका प्रोटेक्ट करने की अलग से बना रखा है कि अगर वो हमारी पीड़ा को ले रहा है, चाहे वो ब्राह्मण ही क्यों नहीं वो ले रहा है, तो उसको भी अलग से, जब आप पितरों का हम देखते हैं भोजन कराते हैं जब श्राद्धों में, तो किसी और जात को क्यों नहीं कराते, ब्राह्मणों को क्यों?
जी। जी।
क्योंकि ब्राह्मण ही एक ऐसी जो जाति है।
जी। जी कृष्णा जी, आपको रोकना चाहूंगी क्योंकि अभी हमारे सामने मुंबई से लाइव तस्वीरें आ रही हैं जो हम अपने दर्शकों को दिखाना चाहेंगे।
हाँ बिल्कुल।
आप देख सकते हैं कि सूर्य ग्रहण लग चुका है और देश के कोने-कोने से तस्वीरें आ रही हैं। इसके पहले हमने आपको अहमदाबाद की तस्वीरें दिखाई, अब आप देखिए टेलीविजन स्क्रीन पर मुंबई से सूर्य ग्रहण की तस्वीर दिखाई दे रही है। जी, हम चर्चा कर रहे थे, आप कंटिन्यू कीजिए।
हम्म, तो इसीलिए ना ये सारी चीजें हमें बहुत ज्यादा ध्यान में रखना है कि आप जिसको दान दे रहे हैं तो ब्राह्मण बहुत ज्यादा उत्तम माना गया है, ब्राह्मण को दान दे रहे हैं, जरूरतमंद को दान दे रहे हैं, उस उनके ऊपर ग्रहों का इसीलिए असर नहीं पड़ता है क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
जी।
उसी तरीके से उनके ऊपर भी असर नहीं पड़ता जब हमें कोई बीमार व्यक्ति है, उसको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि उसको भोजन करना है, उसको दवाई भी खानी है, उसको जल भी पीना है, बच्चे को दूध भी पीना है, तो उनकी जो ज़रूरतें हैं, तो कोशिश यही रहती है कि हाँ, कि ज़्यादातर हम उनको अगर जो भी दे रहे हैं तो उनके ऊपर ग्रहों का असर नहीं पड़ता। तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा है कि आप दान करिए, मगर मन में एक घमंड मत रखिएगा, कि अहंकार मत रखिएगा कि हम ये दान पुण्य कर रहे हैं, बता के किसी को नहीं करिए। ये गुप्त दान भी बहुत बड़ी चीज है, तो गुप्त दान करना बहुत ज्यादा उत्तम है। अनाथ आश्रम में भी दे सकते हैं, वृद्धा आश्रम में भी दे सकते हैं, वहां पे भी आप गुप्त दान कर सकते हैं।
जी, तो दान का भी अपना अलग-अलग महत्व है, पर सूर्य ग्रहण के दौरान हमें क्या कुछ दान करना चाहिए, कुछ अहम चीजें?
हाँ, तो क्या कुछ दान करना चाहिए, तो मैंने आपको बताया कि जैसे कि आप वृद्धा आश्रम में, क्योंकि हमने सूर्य की बात करी है ना, तो सूर्य हमारे पिता, सूर्य हमारे ग्रहों का राजा है, तो आप जो है वृद्धा आश्रम में दीजिए अपने।
जी। जी।
अब ये नहीं कि आपके घर में परिवार में बहुत सारे लोग जो है भूखे हैं या अपने माता पिता का तो आप सम्मान नहीं कर रहे, बाहर जाके लोगों को दिखा रहे हैं, ऐसा मत करिएगा। उसके लिए जो है आप जरूरत है कि अपने घर से ही प्रारंभ करिए, उसके बाद जो है आप घर के अलावा जो है आप घर परिवार और भी अड़ोस पड़ोस में उनका भी जरूर आशीर्वाद दीजिएगा, उनको जरूरत है।
जी।
अगर ठंड लग रही है तो गर्म वस्त्र दे दीजिए, जूते दे दीजिए पहनने के लिए, आजकल बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
जी। जी, बिल्कुल।
तो ये सारी चीज़ों का करते हैं, भोजन वगैरह का करवा दीजिए, बहुत अच्छा रहेगा।
जी। जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया कृष्णा जी, आप स्टूडियो में आके इतनी अच्छी अच्छी जानकारी दी, बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार।
मुझे भी बहुत अच्छा लगा R9 पे आके मुझे इस तरीके की जो ज़रूरत की चीज़ें हैं मैंने आप लोगों को बताया कि लोगों को ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इस चीज़ के बारे में नॉलेज होनी चाहिए कि सूर्य ग्रहण में क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए।
बिल्कुल।
बिल्कुल हमने डराने की कोशिश नहीं करी, हमने एक चीज़ को बताया है मगर उससे बचाव का भी रास्ते बताए हैं। तो मुझे भी बहुत अच्छा लगा।
धन्यवाद।
जी, तो बहुत बहुत शुक्रिया एक बार फिर से आपका करती हूँ। तो दर्शकों, फिलहाल इस कार्यक्रम में इतना ही, पर साल का आखिरी सूर्य ग्रहण है आज, तो इस सूर्य ग्रहण में आपको किन किन चीजों का ध्यान रखना है, क्या आप करें क्या ना करें, वो हमने आपको बताया। और जो भी आपको उपाय इस कार्यक्रम के दौरान बताए गए हैं आप उन उपायों को जरूर करें, क्योंकि इस सूर्य ग्रहण का प्रभाव हमारे जीवन में बहुत ज्यादा पड़ने वाला है। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।